हेलो दोस्टों कैसे हो आप लोग तो आज के लिए फिन में करेंगे बेला चाओ का फिंगर स्टाइल युकुलेले पे काफी ट्रेंडिंग में चल रहा है और मुझे बहुत रिक्विस भी है इसका लेसन करने के लिए फाइल याज करेंगे तो इसका दो फ़र्दन करेंगे एक सिंपल पिकिंग में और एक सिंगर स्टाइल में तो दोनों के रिटन टैप्स अपको अपको एक्कोस्टाट डॉट क सबसे बिसके सिंपल टाइज देखते हैं आपका जाएगा लाइक दिस सिंपल आप टाइज देख सकते हो सेकंड स्रिंग उपन फर्स ट्रिंग उपन तू फ्री उपन दोबार रिपीट करेंगे थर्ड टाइम अलमस्ट सेम है यह आपका थर्ड पार्ट तो आपका थर्ड पार्ट कैसा जा रहा है देन सेवन फिर पर तीन बर तो क्या होगा यह पार्ट देन नहीं से ही सेवन फ सेवन एत आए यह देन सेवन व यह पार्ट तीन बर तो क्या है खके यह देन और स्रिंग टाइम जा नहीं सेवन थ्रीज दीन 3, open तो क्या होगे आपके लास्सबर्ट उसा भी प्ले कर सकता है फिर इसका पहला लाइन तो यहांप इसका simple picking end होता है तो चैली इसका finger style भी देख तो finger style में आपको same melody play करना है बस आपको उसमें chords भी इंक्लूट करना है तो आपके पहला part जागा राइक इस तो क्या हो रहा है सेम है आपका 2nd open, 1st open, 2nd fret then pinky रखके strum करेंगे यहाँ पर आपनों A minor chord पकड़े that is आपका 4th string 2nd fret तो क्या जाल है आपका pinky रखके down, pinky हटा के up then chuck करेंगे, ठीय लग दिस chuck, up, down इसको दो बार repeat करेंगे down, up, chuck, up, down तो taps दे मैंने chuck को cross में लिखा हुआ है, वहाँ पर चेक कर सकते हो तो क्या हो गया आपका रहा है, फिर्ज रेक्टे फ्लोली down, pinky रखके आप खटा के chuck, up, down दो बार repeat कीजिए यह हो गया then आपका आएगा यह क्या जाए आपका फिर से open second, open first, first ring second fret then pinky रखके, down then आपका ring रखके second fret पर down like this then first string open दो बार repeat करेंगे ठीक है यह आपका second part है तो second part को फिर सेख फ्लो में देखते है then आपका यहाँ पर A9th chord आएगा sorry A7th chord तो कैसा जाए आपका then A7th पर तीन बार down करेंगे तो यह थोड़ सा tricky हो सकता आपको change करने के लिए आप जो यहाँ पर A minor से ला रहे हो यहाँ पर आगे like this इसका आपका इसको slide करके लिए यहाँ पर 6th fret पर middle finger को ring finger को लाईए 4th string 7th fret index को 2nd string 5th fret pinky को 1st string 7th fret यहाँ आपका A7th chord रखकाता है यहाँ पर तीन बार down करेंगे 1, 2, 3 तो यहाँ पर प्राक्टिस कीजिए यहाँ से यह थोड़ सा आपको challenging लगए इसको आपको आपको हो जाएगा then आपका नेक्स पर्ट पिंकी जहाँ पर हमी पर लाएगा 7th index से 5th then अभी रिंग से 7th play करेंगे then पिंकी को रखेंगे 8 पर यहाँ पर इंडेक्स से बार करेंगे 5th fret को and down strum play करेंगे 2 बार तब try कीजिए 4th string को skip करनेगा बस 3rd string से play कीजिए तो यह पार्ट कैसा होगा यहाँ से यह position मे थे हम लोग ठीक है इसको प्रैक्टिस कीजिए थोड़ा तब कर फिर से यहाँ से लेखते एक बाद तब प्रैक्टिस कीजिए थोड़ा देन आपको हें से 8, 7, 5, 8, 7, पिक करके देने यहाँ पे यह मेजर कोड पकाड़ेंगे लेक दिस डेक्टिस आपका इंडेक्स सिंगर जहाँ पसा में पर लेगा 7th fret middle finger लेगा 2nd string 8th fret and आपका ring finger 3rd string 9th fret 4th को skip करेंगे यहाँ पे दो बाग strum करेंगे 3rd string से तो यह part कैसा हो गया ठीक है देन इही से आपका 7, 5, 3 यहाँ पे E7 तो आपका E7 कैसा हो गया 4th string 1st fret index finger से 3rd string 2nd fret आपका middle finger से 2nd string open 1st string 2nd fret ring finger से E7 हो गया इसमें down strum करेंगे देन क्या करेंगे आपका जो ring finger उसको ले आएंगे यहाँ पे 7th fret पे बाहर कर लेंगे index finger से यहाँ पे 4th fret पे यहाँ पे 2nd down होगा तो आपका होगे E7 यह देन अगे E7 अभी क्या करेंगे सेम E7 पकड़ेंगे बस अभी pinky को लेंगे 3rd fret पे 1st string then A minor पे down तो यह आपका last part चल रहा है pinky लेंगे 3rd fret A minor आप तो A minor पे आप ऐसा ही play कर सकते हो last part देखते हो फिर से last part देखते हो फिर से then फिर से इसका पैला part आप play कर सकते हो यह पे रोक लेंगे तो अब इसको ऐसे part by part practice कीजा आप वो काफी easy होगा practice करने में प्ले करने में तो starting से अगवा पुरा slowly सभी parts देखते है इसको practice कीजिए play कीजिए मुझसे share कीजिए instagram पर मुझे tag कीजिए मैं भी देखना चाहूंगा आप कैसा practice कर रहे हो तो अगर कोई भी doubt आपने चे comment section में पूछे वाना instagram में आप मुझे contact कर सकते हूं मैं आपको में देखना next lesson पर thank you for watching